बहुत ज़्यादा देखा गया है कि जो कम उम्र के लोग रहे हैं, जो तीस, पैंतीस, चालीस के एज के लोग थे जिनको हार्ट की कोई दिक्कत नहीं थी, उन लोगों ने हार्ट फेलियर या हार्ट अटैक का सामना किया है। तो क्या इस वाली जो कोविड की जो दूसरी लहर है इसमें ऐसा कोई डेटा या ऐसी कोई चीज है जो इस एज ग्रुप के लोगों को ज्यादा इफेक्ट कर रही है बजाय फोर्टी प्लस या फोर्टी फाइव प्लस के लोगों को?
तो देखिए, इसमें सब सबसे जरूरी चीज है नो your numbers. आज की डेट में सभी को अपना पल्स कितना है, ब्लड प्रेशर कितना है, सैचुरेशन लेवल्स कितनी है, फास्टिंग ब्लड शुगर्स कितना है, मेरा H B A one C कितना है। What COVID is doing is it is taking you to the next level. अगर आप प्री डायबिटिक हैं या प्री हाइपरटेंसिव हैं, सडनली आप because of steroids और because of diabetes, because of COVID per se, sugars आपकी अगर एक सौ दस पे चल रही हैं वो सीधा एक सौ पचास एक सौ साठ पे पहुंच जाएंगी। ब्लड प्रेशर अगर आपका एक सौ बीस बाई सत्तर चल रहा है तो सीधा जंप करके अभी एक सौ साठ बटा सौ हो जाएगा। तो ये चीज जो है, और अगर कोई फुल्ली ब्लोन हाइपरटेंसिव है तो it can result in accelerated hypertension. Diabetic patients हैं, स्टेरॉइड की वजह से बिल्कुल एक्सट्रीम डायबिटीज या डायबिटिक कीटोएसिडोसिस डी के में चले जाते हैं। तो ये चीज देखी गई है कि प्रोकोगुलेंट स्टेट स्ट्रेस की वजह से, एक तो स्ट्रेस है ही है, प्लस अगर ये रिस्क फैक्टर्स आपको हैं तो वो आपको और ज्यादा मॉडुलेट कर देते हैं और बीमारी को और बढ़ा देते हैं। तो इसमें बहुत जरूरी है कि अगर किसी को भी चेस्ट पेन घर में हो रही है, जो चेस्ट पेन का मतलब ये नहीं कि मैं अगर उंगली से बोलूं मुझे यहाँ पेन हो रही है, तो अगर आप उंगली से बता सकते हैं कि यहाँ पेन हो रही है तो वो हार्ट का पेन नहीं होता है। हार्ट का पेन होता है एक या दो किलो का वजन छाती पे आएगा, चलेंगे तो बढ़ जाएगा, बैठेंगे तो कम हो जाएगा, जॉ पे जा सकता है, गले में जा सकता है, दोनों बाजुओं में जा सकता है, घबराहट, बेचैनी, पसीना आ सकता है। अगर इस तरह के लक्षण हैं तो घर में तीन सौ मिलीग्राम ऑफ च्यूएबल एस्पिरिन जरूर रखें। एक एस्पिरिन की गोली लेने से ही आपका बाईस प्रतिशत चांस है कि आपकी जिंदगी बच जाएगी और आप हॉस्पिटल तक पहुंच जाएंगे। हम लोग नॉर्मल डिस्प्रिन की गोली जैसे हेडेक के लिए लेते हैं, तो घर पे एक एस्पिरिन की गोली रखना जरूरी है। वैसे तीन गोलियां होती हैं, एस्पिरिन की तीन सौ मिलीग्राम्स, एक दवाई होती है क्लोपिडोग्रेल पचहत्तर मिलीग्राम, उसकी आठ गोलियां, और तीसरी दवाई होती है स्टैटिन अस्सी मिलीग्राम की, ये तीन गोलियां। तो ये तीन गोलियां अगर आप रखेंगे तो आपको हार्ट अटैक से बचने का चांस तकरीबन चालीस परसेंट हो जाता है और आपको it helps you buy time. जब तक आप हॉस्पिटल पहुंचेंगे तो यही दवाइयां इमरजेंसी में दी जाती हैं, तो उस टाइम पे वहां तक हम पहुंच के फिर डायरेक्टली एंजियोग्राफी या कोई भी जो जो इसके इलाज है वो कर सकते हैं। तो हर घर में कम से कम तीनों दवाई नहीं रख सकते तो कम से कम एस्पिरिन तो जरूर रखिए। It may it may save your life, it may save your friend's life, it may save your parents life.
Ji doctor केवल सर, एक सवाल था इसमें कि क्या कोई ऐसा कोरिलेशन है कि जो कोविड का इन्फेक्शन होता है तो चेस्ट इन्फेक्शन मान लो चालीस परसेंट है या पचास परसेंट, जैसे जैसे जिस तरह बढ़ता जाता है उस तरह हार्ट की दिक्कतें आना की प्रोबेबिलिटी बढ़ती जाती है, ऐसा कोई कोरिलेशन है क्या इनके बीच में?
जब नहीं, ऐसा होता है कि अगर आपका स्कोर ज्यादा है तो इसका मतलब ये है कि आपको इन्फेक्शन सीवियर है। तो उस सीवियर इन्फेक्शन के लिए जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि आपकी बॉडी की जो रिएक्शन होती है वो रिएक्शन भी सीवियर होगी, अनटिल अनलेस आप ट्रांसप्लांट के लिए पोस्ट मेडिकेशन खा रहे हैं, इम्यूनोसप्रेशन या किसी और कारण से इम्यूनोसप्रेशन या एंटी कैंसर ड्रग ले रहे हैं, नहीं ले रहे हैं तो बॉडी की रिएक्शन उतनी ज्यादा होगी जितना सीवियर आपको इन्फेक्शन होगा। तो उस इन्फेक्शन में होता क्या है कि आपको जो क्लॉट बनेंगे वो उतने ही बड़े बड़े क्लॉट बनेंगे, तो उसका जो जो क्लॉट अगर हार्ट में जाएंगे तो आपको हार्ट अटैक हो सकता है। अगर यही क्लॉट अगर आपके हार्ट से पल्मोनरी आर्टरी में जाएंगे, जो कि आजकल जिसको पल्मोनरी एम्बोलिज्म बोलते हैं, लंग के अंदर बड़ा अच्छा मतलब बहुत बड़ा I would say बहुत बड़ा क्लॉट बन जाता है जिसको सैडल एम्बोलिज्म बोलते हैं। इसके कारण भी बहुत डेथ हो रही है, जिसको पल्मोनरी हम क्लॉट निकाल देते हैं, या तो कार्डियोलॉजी वाले कैथ लैब के जाके अपनी कैथ से वो यूरोकाइनेज जो भी स्ट्रेप्टोकाइनेज उनसे देख के निकालते हैं, या फिर इसको सर्जिकली निकालना होता है।
तो जैसे इस समय कई केस ऐसे हैं ना कि जो कोविड के पेशेंट थे वो हार्ट अटैक से उनकी डेथ हुई, तो क्या कोई प्री सातवें या आठवें दिन कोई ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें डॉक्टर ये जज करने की कोशिश करते हैं कहीं इन्हें हार्ट तक पहुंच इन्फेक्शन तो नहीं पहुंचा या क्लॉट तो नहीं हो रहा है या इनको हार्ट अटैक की प्रोबेबिलिटी तो नहीं, ऐसा कोई प्रोसेस होती है क्या?
ऐसा होता है कि अगर आप डीवी आपको पैरों में दर्द हो रहा है तो जिसको डीवीटी बोलते हैं, क्लॉट बन जाते हैं पैरों में, सबसे पहले मोस्ट कॉमनली वही बनते हैं। आपकी थाई में या आपके पैरों में, लेग्स में क्लॉट्स बनने लग जाते हैं। यही क्लॉट बहुत बार वीनस सिस्टम के थ्रू लंग्स में चले जाते हैं। तो हार्ट डेथ हार्ट की दो तरह से होती है, एक तो ये लंग्स में जाने से लंग में क्लॉट बन गया तब हो सकते हैं, और दूसरा ये अगर आर्टेरियल क्लॉट बन गए, जैसे कि आजकल बहुत सारे इमेजिंग जो हो रही है उसके अंदर ये भी देखा गया है कि एओर्टा के अंदर पंद्रह बीस जगह पे क्लॉट है, अलग अलग आर्टरीज में अलग अलग जगह पे बहुत सारे क्लॉट्स बन गए हैं। और अगर ऐसे सेम हार्ट भी तो वेसल ही है बड़ी, उसके अंदर अगर या हार्ट की जो वेसल्स के अंदर कॉर्नरीज में अगर वो क्लॉट जाता है तो उससे हार्ट अटैक हो सकता है। But it's very common, even if you are fine, you are coming like to the hospital just for the checkup and you don't even know कि तुम्हारे को इतनी बड़ी प्रॉब्लम है। इमेजिंग में पता लगता है कि इनके तो बहुत जगह पे क्लॉट है, जस्ट सिम्टम नहीं आए हैं, ऐसा भी हो रहा है।
तो जो कोविड पेशेंट है जो ऑलरेडी हॉस्पिटलाइज्ड है और वो ऑलरेडी ठीक होने की कगार पे, तो उसको क्या प्रिकॉशन रखनी चाहिए अपने साथ में, और बाकी उसके फैमिली मेंबर्स को किन चीज़ों को ऑब्जर्व करना चाहिए कि उन्हें समझ में आए कि यार हाँ यहाँ कुछ स्थिति गड़बड़ हो सकती है हार्ट से रिलेटेड, कुछ ऐसा बता सकते हैं क्या आप?
इसमें सर सबसे पहले तो, अच्छा सॉरी आप सर बोलना चाहते नहीं, आप बताइए बताइए सर।
एक तो नहीं, आप सब बता दीजिए।
एक तो क्योंकि चेस्ट इन्फेक्शन होता है, लंग्स को एक्सरसाइज की बहुत जरूरत है। जो भी बचा हुआ लंग है, मान लो even seventy eighty percent lung is good, तो आप उस लंग को एक्सरसाइज की बहुत जरूरत है, क्योंकि लंग अपने आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता हार्ट की तरह।
जी जी
आपकी चेस्ट जो है वो आपको कॉन्ट्रैक्ट करवाती है, जो लंग को मतलब कम ज्यादा करवाती है। तो आपको लंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि चेस्ट की एक्सरसाइजेस करना, सांस लेने की, लंबा सांस लेने की, थोड़ा दौड़ने की। दूसरा, पेशेंट को थोड़ा बहुत ब्रिस्क वॉकिंग या रन करना चाहिए कि उसको डी वी टी, जो मैंने आपको बताया ना, पैरों में क्लॉट्स बन जाते हैं, क्योंकि वो प्रोकोगुलेंट स्टेट होती है, चाहे आप ठीक होकर चले भी गए तो भी वो प्रोकोगुलेंट स्टेट में रहता है।
बिल्कुल
तो वो डी वी टी ना हो या उससे क्लॉट बन के कहीं और ऊपर ना जाए, तो उसको पैरों की एक्सरसाइज करना भी जरूरी है। जैसे हॉस्पिटल में तो उसको पैरों में पंप लगा देते हैं कि वो अपने आप ऐसे पंपिंग करता है, लेकिन घर जाके तो उसको अपनी करनी पड़ती है। ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी आपको डॉक्टर साहब बताएंगे।
जैसे सर ने बताया कि बेसिकली आप patients should know their symptoms.
जी अमित सर। जी
जैसे अगर कोई सिम्टम्स इस तरह के हो रहे हैं, जो मैंने जैसे बताया चेस्ट पेन हो रही है, एक दो किलो का वजन छाती में आ रहा है, you can not pin point कि यहाँ दर्द है यहाँ दर्द है, या पल्स में वेरिएशन हो रही है, नो your numbers. आपको पल्स, जैसे आपको अपना मोबाइल नंबर पता है, वैसे ही आप आपको अपना पल्स का ब्लड प्रेशर कितना है, सैचुरेशन कितना है, अगर डायबिटिक या प्री डायबिटिक है तो फास्टिंग ब्लड शुगर लेवल कितना है, आपका लिपिड्स कैसा है, ये सब चीजें पता होनी चाहिए। क्योंकि कोविड की वजह से भी, सेडेंट्री लाइफस्टाइल की वजह से भी, स्टेरॉइड्स की वजह से भी ये चीजें जो है बिल्कुल हेवायर होने लगे हो जाएंगी। जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम जिसे कहते हैं वो बद से बदतर हो जाएगा। तो इसीलिए ये सब चीजें पता होनी चाहिए। अगर आपको कोई भी सिम्टम्स आ रहे हैं, symptoms of chest pain, palpitation और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, हार्ट की पल्स फ्लक्चुएट कर रही है, तो अपने फिजिशियन या कार्डियोलॉजिस्ट से मिलें, उससे जाके एटलीस्ट अपना बेसिक ई सी जी कराएं, एको एक अल्ट्रासाउंड होता है हार्ट का वो कराइए, तो जिससे आधी से ज्यादा बीमारियां सामने आ जाएंगी। ई एल आर या होल्टर जैसे मैंने बताया कि अगर धड़कन की महसूस हो रही बीमारी तो वो कराइए, because early diagnosis will save you. और साथ में प्रिवेंशन में फैक्टर्स में मैंने जैसे बताया कि ये एटलीस्ट एस्पिरिन की गोली तो कम से कम घर पे रखिए, अगर बाकी वो तीनों लोडिंग डोज की गोली रख सकते हैं तो नथिंग लाइक।
बिल्कुल
तो ये सब चीजें अपने वॉच करते रहिए सिम्टम्स को। और जैसे सर ने बताया एक्सरसाइजेज में, एक्सरसाइजेज में what I routinely, I am not an expert on this, but routinely जैसे सर ने बताया कि लंग्स अपने आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते हैं, तो उसमें छोटी छोटी एक्सरसाइजेस जैसे स्पायरोमीटर हो गया या ब्रेथ होल्डिंग स्पेल्स हो गए कि भाई अपनी सांस लेके रोकें, आपस में फैमिली मेंबर्स देखें और अपने आप जो है सांस रोकने का वो करें। अगर तो आप पैंतीस सेकंड से ज्यादा सांस रोक सकते हैं तो इसका मतलब आपका ct scan नॉर्मल ही होगा।
तो अगर आप thirty five seconds is more than ideal and at least more than twenty five seconds is optimal. Twenty five second से नीचे हैं तो एटलीस्ट वो नापते रहिए। सिमिलरली थोड़ा सिक्स मिनट वॉक टेस्ट हम लोग बोलते हैं, तो एटलीस्ट वो नापिए कि सिक्स मिनट वॉक टेस्ट में कितनी देर में मैं कर रहा हूँ, मेरी oxygen लेवल ड्रॉप तो नहीं हो रही है सिक्स मिनट वॉक टेस्ट के बाद। तो ये आपस में फैमिली मेंबर्स ये सब इकट्ठे मिलके कर सकते हैं एक एक्टिविटी, और आप अपने आप को कंपेयर कर सकते हैं। अगर तो ये वैल्यूज नीचे गिर रही हैं, आपका सी आर पी लेवल ऊपर जा रहा है या आपके डी डाइमर्स बढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब खतरे की घंटी है। और जरूरी नहीं है कि because ct scan क्या होगा, ct scan आप पहली बार करेंगे, let us say you do a C T scan on day seven और डे टेन, और versus you do a C T scan, उसके बाद सेकंड ct scan आप अगर इंप्रूवमेंट हो भी रही होगी तो दूसरा ct scan में पिक्चर और खराब आएगी आएगी। तो it is more of your clinical symptoms which are there. अगर क्लिनिकल सिम्टम्स ठीक जा रहे हैं तो कोई आपको फिर कुछ करने की जरूरत नहीं है, और अपने नंबर्स देखते रहिए, because you will precisely know your own body.
तो ये बहुत ज़रूरी है, जनरल अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है कोविड में। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और कोविड रिलेटेड काफ़ी ज़रूरी जानकारियां दर्शकों दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। हम फिर मुलाकात करेंगे नए विषय के साथ, हम फिर हाजिर होंगे एक नए विषय को लेकर, आप तक जानकारियां पहुंचाएंगे। हिंदुस्तान फोकस में आज इतना ही, नमस्कार।